सो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा आप लोगों की आयुष्मान कार्ड में जो भारत का आयुष्मान कार्ड है उसमें आप अपना नाम कैसे जुड़वा सकते हैं। दोस्तों आयुष्मान कार्ड से क्या होता है कि आपको अगर कभी भी हॉस्पिटल में ज़रूरत पड़ती है पाँच लाख की, किसी भी सरकारी या फिर आपको प्राइवेट हॉस्पिटल में कहीं भी ज़रूरत पड़ती है तो आप पाँच लाख तक का यूज कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत का। तो दोस्तों आयुष्मान कार्ड का यही फ़ायदा होता है। और दोस्तों आयुष्मान कार्ड में ये जो 2011 की जनगणना के अनुसार इसमें नाम जुड़ा गया है। अगर आपका नाम इस आयुष्मान कार्ड के लिस्ट में नहीं है तो आप अपना नाम कैसे जुड़वा सकते हैं, इस वीडियो को देख के आप लोग सीख सकते हैं, जान सकते हैं कैसे जुड़वाना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दें चैनल को और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं, इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन मिल मिल जाएगा, या फिर आप Pmjay.gov.in करके सर्च मारिएगा तो इस साइट पे आ सकते हैं। इस साइट पे आने के बाद दोस्तों आपको करना कुछ नहीं, मैं जो जो स्टेप बताऊंगा वैसा आप लोग फॉलो कर लीजिएगा। दोस्तों आप लोगों का भी नाम आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में जुड़ जाएगा, उसके बाद आप लोग अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे जूम कर रहा हूँ, आपको यहाँ पे कैमरे के जैसे जी ऑप्शन आ रहा है तो उस पर हमको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर योर ग्रीवियंस और ट्रैक योर ग्रीवियंस। तो हमको पहले रजिस्टर करना है क्योंकि मेरा नाम नहीं है आयुष्मान कार्ड में, आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से पॉपअप ऑप्शन हो रहा है। तो यहाँ पे ग्रीवेंस रजिस्ट्रेंस फॉर, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे Pmjay को और रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस आ रहा है दोस्तों। तो आपको इसमें से सारे को एक एक करके फिल कर देना है, भर देना है। तो यहाँ पे ग्रीवियंस बाय बेनिफिशरी, उसके बाद दोस्तों नीचे वाले में आइएगा तो केस टाइप आ रहा है, ऊपर वाले में आपको बेनिफिशरी में डालना है, नीचे वाले में देख सकते हैं दोस्तों केस टाइप आ रहा है कि आपको क्या इसमें से करना है। अगर आपको कंप्लेन करना है आयुष्मान के आयुष्मान कार्ड में कुछ भी कंप्लेन करना है तो फर्स्ट वाले पे टिक लगाएंगे। अगर आपको कोई भी इंक्वायरी करना है हॉस्पिटल या फिर कहीं के बारे में तो आप सेकेंड वाले पे टिक करेंगे और इंक्वायरी करेंगे। अगर आपका नाम नहीं है आयुष्मान कार्ड में तो इस रिक्वेस्ट वाले पे, तीसरे वाले पे हम लगा दिए रिक्वेस्ट वाले पे क्योंकि मेरा नाम नहीं है। उसके बाद are you enrolled under A B P M A J Y, मतलब दोस्तों नीचे वाला का मतलब है कि आप पहले से आयुष्मान कार्ड आपका बना हुआ है तो यस पे क्लिक करेंगे, अगर नहीं बना हुआ है तो नो पे क्लिक कर देंगे। तो अगर हम यस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यस पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपका आयुष्मान कार्ड का नंबर पूछा जा रहा है जो कि मेरे पास नहीं है, तो अभी हम अप्लाई ही कर रहे हैं उसमें नाम जुड़वाने के लिए, तो यहाँ पे हम नो पे रहने देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे तो हम अपना नेम फर्स्ट वाले में यहाँ नाम और जिन जिन चीज़ों पे स्टार लगा हुआ है उसको आपको डालना ज़रूरी है, उसको बिना नहीं होगा अप्लाई, तो उसको छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे नाम, उसके बाद जेंडर, डेट ऑफ बर्थ सारा को सेलेक्ट कर लेंगे, कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे सारा हम फिल कर लेंगे। तो सबसे पहले इस सबको फिल करते हैं।
तो नीचे आइएगा, स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, आपको जो भी स्टेट है वो सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से अपना कॉन्टैक्ट नंबर ये सारा इसमें आपको कुछ विशेष नहीं है, इसमें जो बताने लायक है, जो बताने वाला होगा मैं आपको कवर करते चलाऊंगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेट डाल लेता हूँ। उसके नीचे आइएगा तो अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, आपको जो भी डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके नीचे आपको अपना फुल एड्रेस डालना है, जो भी डॉक्यूमेंट इस पर अपलोड होगा, कोई भी एक डॉक्यूमेंट आधार कार्ड से देख के अपना फुल एड्रेस डाल दीजिए। उसके बाद नीचे ईमेल आईडी, ईमेल आईडी आपके मन के ऊपर डालना चाहते हो तो डालिए, नहीं तो छोड़ सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। उसके बाद ग्रीवियंस डिटेल्स में आपको डालना है, इस पर सेलेक्ट कीजिएगा। तो सबसे पहले इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं और इसमें क्या डालना है, इसमें अदर हम छोड़ अदर कर देंगे, इसमें कुछ नहीं हमको लिखना है, अदर लिखेंगे। उसके बाद ग्रीवियंस अगेंस्ट, तो इसमें क्या लिखना है दोस्तों, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि ayushman bharat yojana list me name add करने के लिए दोस्तों, तो आप ये भी आप ये लिख सकते हैं, सिर्फ इतना ही लिखना होगा आपको भी आयुष्मान भारत योजना में लिस्ट में नाम जोड़ने के लिए। उसके बाद आपको यहाँ से फिर से अपना स्टेट और नेम यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर से वही। उसके बाद नेम ऑफ ग्रीवियंस यहाँ पे भी, तो यहाँ पे क्या लिखना है, ayushman bharat yojana list me name add, तो आपको इतना लिखना है। उसके बाद फिर से आपको आना है यहाँ पे ग्रीवियंस डिस्क्रिप्शन, यानी कि इसमें तीन हज़ार कैरेक्टर में लिखना है। तो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ एक मिनट, फिर से यहाँ पे क्या लिखना है आप देख के आप भी लिख सकते हैं। Sir my name is not ayushman bharat yojana list, so I demand to include my name in Bharat ayushman bharat yojana list. तो इतना आपको भी लिखना है फिर यहाँ पे, और तीन हज़ार वर्ड से ज़्यादा में नहीं लिखना है, बस इतना ही में लिखना है। उसके बाद नीचे तो आयुष्मान भारत लिस्ट में, तो उसके बाद यहाँ से दोस्तों आइएगा नीचे अपलोड फाइल पे, तो यहाँ पे आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जैसे Aadhaar card, voter ID card, इसमें से कोई भी चीज़, पैन कार्ड, ये वगैरह किसी भी एक चीज़ को यहाँ से सिलेक्ट करके अपलोड कर देना है। तो उस फाइल को हम यहाँ से सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। और आपके घर में किसी का आयुष्मान भारत का नंबर है, कार्ड बना हुआ है, तो उसको भी ऐड कर सकते हैं या फिर छोड़ सकते हैं। और नीचे आइएगा तो दोस्तों अपलोड ऑडियो या वीडियो, तो यहाँ पे आपको एक ऑडियो या फिर वीडियो अपलोड करना होगा, जिसमें आपको अपना आधार नंबर, अपना नाम और उसमें बोलना होगा कि मेरा नाम आयुष्मान भारत योजना में लिस्ट में नाम नहीं है, इसलिए मेरा नाम जोड़ने जोड़ दे। तो ऐसा आपको बोलना है अपने ऑडियो में या फिर वीडियो, दोनों में से कोई एक चीज़ आपको बना के इस पर अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको नीचे यहाँ से सेलेक्ट फाइल करके अपलोड कर दीजिए। उसके बाद डिक्लेरेशन है तो इस पर टिक लगा दीजिएगा। उसके बाद यहाँ से सबमिट करके आप सबमिट करने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, तो उस रेफरेंस नंबर से आप ट्रैक कर सकते हैं कि हमारा जो स्टेटस है इसका कहाँ तक पहुँचा हुआ है। जिस प्रकार से अदर चीज़ को हम ट्रैक करते हैं कि हमारा जो फॉर्म है उसका अप्लाई किए तो वो बन रहा है या फिर रिजेक्ट हो गया, ऐसा यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, उसको आपको सेलेक्ट करके रख लेना है। दोस्तों मैं पहले से ही इसका अप्लाई कर दिया हूँ, इसकी वजह से मैं यहाँ से सबमिट नहीं करूँगा। आपको मैं ट्रैक कैसे किया जाता है वो दिखा देता हूँ। तो आपको ट्रैक करने के लिए उस रेफरेंस नंबर को ले लेना है। उसके बाद आपको ऊपर होम पेज पे आ जाना है, जहाँ पे यहाँ से हम गए हुए थे ग्री, यहाँ पे ऐड, यहाँ पे देख सकते हैं ट्रैक योर ग्रीवियंस। तो यहाँ से हम ट्रैक पे क्लिक करेंगे और ट्रैक पे क्लिक करने के बाद नीचे आइएगा तो इसमें उस यू इस नंबर को डालेंगे जो रेफरेंस नंबर आपको मिला था और यहाँ से सबमिट कर देंगे। और यहाँ से कंप्लीट हो गया होगा तो यहाँ से दिखा देगा आपका कंप्लीट है, पेंडिंग है या फिर रिजेक्ट हो गया, जो भी होगा आपको यहाँ से दिख जाएगा दोस्तों। तो I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों अगर कुछ समझ में नहीं आया हो तो कमेंट कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।